2.74 euro deduct होगा daily और आपके एक earning wallet आपको मिलेगा, उस earning wallet के अंदर जाकर वो add हो जाएगा, अधार card है, pen card, voter ID card, driving license, passport, इन 500 documents से कोई भी एक document आपने देना है जिसके उपर आपका photo एकदम clear हो, बराबर एक offer चल रहा है, और यहाँ पर वो कितने से offer दिया जा रहा है, यहाँ पर 8 euro company आपको finance कर रही है और आपको मात्र 10 euro से अपना KYC पूरा करना है, अगर मैं euro हो सकता है, कुछ लोगों को ना यहाँ पर समझ में आ रहा हो, तो euro मैं बता देती हूँ, euro क्या है, euro एक global currency है, जिस तरीके से आपने dollar के बारे में सुना होगा, उसकी तरीके से euro एक global currency है, जो all over world में easily accepted है, तो इसलिए company ने यहाँ पर payment के लिए euro को यहाँ पर लिया है, तो friends, 10 euro से आपने KYC करना है, 10 euro में कितना आपका यह amount कितना बनेगा, 1109 रुपे, 18% GST में include है, तो आपको 1109 रुपे, अगर आप खुद KYC कर रहे हैं, तो आपको 1109 रुपे देने हैं, और अगर आ आपर बहुत सारे लोग बोलते हैं, क्या KYC कराना जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है, क्योंकि सबसे पहली तो add agency की रिवांट है, कि वो verified member को ही देगी, तो इसलिए KYC कराना है, दूसरी बात, कि यहाँ पर जैसे आपने registration किया था, तो registration करने पर आपको 50 euro के shares मिलें, उसके जैसे ही आपका KYC कंप्लीट होगा, तो आपको यहाँ पर 200 euro के share और मिलेंगे, तो यह जो shares है, इन shares को आप ज़रूर आगे जब हमारी company London Stock Exchange में लिस्टीड हो जाएगी, तो ज़रूर आप इनको निकालना चाहेंगे, इनको सेल करना चाहेंगे, खरीदना चाहेंगे, तो औ और भी उसके लिए कुछ प्रोसेस होगा है, तो उसके लिए भी KYC बहुत ज़रूरी है, उसके बाद हमारी company जो आपको monthly lifestyle bonus एक income है, जो आगे आपको पता चलेगी, उसके लिए भी आपको यहाँ पर KYC कराना बहुत ज़रूरी है, तो friends, यहाँ पर KYC बहुत जगापे काम और एक सबसे last point मैं बोलना चाहूंगी, कि जब यहाँ पर मतलब कि जब अपना KYC आप पूरा कर लेते हैं, तो यहाँ पर आप अपने आपको भी सुरक्षित करते हैं, और अपने परिवार को भी वो, क्यों? क्योंकि KYC जब आप कर लेते हैं, और in future, जब आप एक अच्छ कर दिया जाएगा, तो यह सबसे बड़ा benefit यहाँ पर आपको मिल रहा है, मात्रोर मात 1109 रुपे में, तो friends, यहाँ पर यह clear है, कि आपका कितने रुपे में KYC हो रहा है, अब मैं यह भी बता देती हैं, उसमें क्या document आपके लगते हैं, आपके 5 document होते हैं, हमारा अधार कार है, pen card, voter ID card, driving license, passport, इन 5 document से कोई भी एक document आपने देना है, जिसके उपर आपका photo एकदम clear हो, वह सारे लोगों को objection होता है, कि pen card और आधार कार्ड हम नहीं देंगे, तो मत दीजिए, company ने कभी force भी नहीं किया, कि मुझे यही दोनों document चाहिए, अधर जो document है, उसमें से भी आ दाल कर दे सकते हैं, यह दोनों चीजे आपकी KYC के लिए document लगेगे, उसके बाद हम आगे की तरफ चलते हैं, आपने page पर हम वापस आते हैं, जब हम ने login किया, अपना ID password डाल कर, तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का page open होगा, left side में देखिए, आपको 1000 euro current potential income दिखाई दे र देने के लिए आपको क्या करना होगा, क्या काम है आखिर जिसको करके आप इसको पा सकते हैं, तो friends, आपको देखिए, इस screen पर अच्छे से दिख रहा होगा, वह 60 ads per day, earn 2.74 euro per day, तो friends, यहाँ पर जो आपको एक jobber करना है, वो क्या है, आपको स्मार्ट फोन पर 60 ads देखना ह वही ad जो आजकल हम लोग normal सी बात है, टीवी पर देखते हैं, बढ़ देखते नहीं, skip कर देते हैं, ठीक है, तो वही ad आपको यहाँ पर देखनी है, जब आप daily 60 video ads complete करेंगे, देखेंगे किता समय लगेगा, लगबग खीच कर पकड़ कर चले, तो एक घंटा कम से कम लगे कोई जरूरी नहीं है, 24 गंटे में कभी भी समय निकाल कर देख सकते हैं, अब बात आती है कि जब ad देख रहे हैं किसी का call आ गया तो, call आ गया तो तब भी कोई problem नहीं है, जैसे ही call disconnect होगा, आपका जो ad है जहाँ पर रुका है, वहाँ से आगे continue हो जाएगा, तो daily आपको 2 2.74 यूरो मिलेंगे, और मंतली मिलेंगे 82.2 यूरो, अब यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहूंगी, इंडियन करंसी में इसको change करके, daily हो गया, आपका 230 से 240 रुपए daily का, और मंतली हो गया लगबग 7000 प्लस, ये आपका self है, और जो आपको ये 1000 यूरो का जो package मैंने स्क्रीन पर, इसी 1000 से 2.74 यूरो deduct होगा daily, और आपके एक earning wallet आपको मिलेगा, उस earning wallet के अंदर जाकर वो add हो जाएगा, तो इस तरीके से ये जो 1000 यूरो का package है, वो पूरे एक साल में आपको मिलेगा daily 2.74 यूरो की according, अब ये बात आती है यहाँ पर, कि ये आपका self है, आपन में आपने 7000 रुपे की earning गी, अब अगर ये आपको अच्छी लगती है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि किसी को ये बुरा लगेगा, कि हम अपने comfort zone में बैठ कर add को देख रहे हैं, और 7000 रुपे कमा रहे हैं, यहाँ पर कोई आपको जोले में भरके, कोई product नहीं ले जान किसी को कोई ज़्यादा plan नहीं समझाना, कुछ नहीं करना, simple सा है, है ना, तो जरूर आप चाहेंगे कि यहाँ पर हम इससे भी ज़्यादा earning करें, तो friends, next income है, यहाँ पर direct joining का भी यहाँ पर आपको 100% income मिल रहा है, यहनि जितने भी आप यहाँ पर direct sponsor करेंगे, यहाँ आप इससे कोई लेना देना नहीं है, तो यहाँ पर 100% की according, मैं समझाना चाहूंगी, तीन लोगों का example लेकर, कि माल लिजे, आप तीन लोगों को इस business में लेकर आए, with KYC, तो जिस तरीके से आपने registration किया, और KYC किया, उनसे भी उनका registration और KYC complete कराना है, जैसे ही वो अपना registration और KYC complete करते हैं, तो उन तीनों को भी धाइसो धाइसो यूरो के shares मिलेंगे, उनके हिस्से में जो shares income आपको आएगी, वो आएगी 200-200 यूरो के shares उन तीनों लोगों से, तो आपको हो गए total साड़े 800 यूरो के share, क्यूंकि धाइसो यूरो के आपकी ID पर पहले से आपको मिले थे यह हो गई shares income, अब यहाँ पर 100% referral income की according आपको कौनसी income मिलेगी, जिस तरीके से 7000 रुपे महीने का, आप self में कमाएंगे, उसी तरीके से वो तीनों भी तो add देखेंगे न, उन तीनों को भी 7000 आएगा, तो उन तीनों का 7000 की according 21000 और 7000 आपका खुद का 28000 रुपे की आपक earning हो गई, देखिए friends, आप screen पर देख रहे होंगे, कि एक direct करते हैं तो हमें 14000 की income, कैसे? एक direct जो किया, उससे 7000 आया और 7000 हमारा खुद का हो गया, तो 14000, दो direct किये, तो 21000, तीन direct किये तो 28000, सिल्फ ये एक example है, तीन लोगों का, आप चाहें तो 20 लोगों को join करवाईए, तीन सो को करवाईए, तीन हजार को करवाईए, जितना मर्जी आप करवा सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर कोई limit नहीं है कि आपको इतने ही लोगों को करवाना है, यह just example है, तो friends, एक चीज मैं यहाँ पर बोलना चाहूंगी, कि जिसने भी अपना KYC पूरा किया है, जल्द स अगर आप उस पर registration नहीं करेंगे, तो आपको add income यहाँ से नहीं मिलेगी, last में मैं एक बात यहाँ पर बोलना चाहूंगी, friends, कि आप लोग चाहें पूरे दिन में एक भी meeting attend करेंड करें ना करें, ठीक हैं, लेकिन एक बार, इतनी सारी meeting होती है, मत कीजिए attend, लेकिन एक meeting प हमारे जितने भी speakers हैं, उस सिर्फ पर सिर्फ इस Zoom meeting की बदौलत है, यहीं पर आकर हमने सीखा है, अपनी टीम को build up किया है, और आज आप लोगों को हम training भी दे पा रहे हैं, तो यहाँ पर मेरा topic खतम होता है, आगे मैं next income के लिए invite करना चाहूंगी, सुमन मैं को, welcome मैं, आप का स्वाधत है, प्लीज नेक्स्ट इंकम को आप शेयर कीजिए,